जैगी नारी दोस्तों तनुरासी वालों आपका वक्त बदल रहा है लगी रहे नजर की नारों पर कभी तो लहर आएगी न जाने तक दीर की किस चोके से जिन्गी ही बदल जाएगी जीवन पत्ने अपने इरादे बदल कर मायूस होना छोड़ दीजिए पीता हुआ कल अब भुद्काल हो चुका है कई गुजरी बातों को छोड़ दीजिए क्यूंकि जुन 2019 आपके लिए कई उन्नतिकी अवसर लाने वाला है जिसके चलते आपका वक्त बदल सकता है दोस्तों हम चाहते हैं कि बिना किछ किये ही हमें सब कुछ मिल जाए नहीं जीवन में अगर कुछ पाना है तो मेहनत तो करने ही पड़ेगी इतियास गवा है मंजिले उन्हीं लोगों को मिलती है जो उसकी ओर कदम बढ़ाते है तो आईए जानते हैं धनुराशिफल दोस्तों आप लोगों ने बहुत ही संकर्ष किया है मेहनत करने में कभी पीछे मुड़ कर नहीं देखा आप अच्छे अउसर के इंतजार में है तो आपका इंतजार भी खत्म हो सकता है क्योंकि धन दोलत सुक्साहभी एश्वर्य के दाता स्वयम सुक्रग्रह चार जुन से 27 जुन तक सस्ट भाव में रहने वाले है आतमा के कारक शुर्य ग्रह 15 जुन से सब्तु भाव में रहेंगे बुद्ध के दाता बुद्ध ग्रह भी एक जुन से दारा भाव में प्रवेस करेंगे रक्त का प्रतिनी दित्व करने वाले भुमी मकान के प्रदाता सोयम मंगल गरह 22 जुन को अश्टम भोवन में प्रवेश करेंगे गुरु गरह पुरे महिने व्याई भोवन में रहने वाले है राहु सब्तमभावे ममकेतू प्रथमभाव में रहेंगे दोस्तों ग्रहों की स्थितिया बदल रही है ग्रह गोचर के आधार पर हम कर सकते है कि बड़ा उलर फिर होने वाला है जिसके चलते आपका वक्त बदल रहा है राशिपल जुन 2019 की अनुसार तरो राशिवालों के लिए यह महिना कई माईनों में अच्छा रहने वाला है इस महिने में आर्थिक्षेत्र, शिक्षाक्षेत्र और करियर में अच्छे प्रिणाम मिल सकते है आपकी एक आर्यक्षेत्र में नोकरी विवसाय में नए आइडिय की वजह से आपको तरकी मिल सकती है प्रोफेशनल ख्षेत्र में भी आपकी महत्वगांग साय पूरी हो सकती है साथ में ग्रहों की स्तिती बता रही है कि यह महिना आपसे कठिन परिश्रम भी करवाने वाला है आपकी मेहनत के दम पर आपको बड़ी उपलब्द्या भी हास प्राप्ति होगी वित्य मामलों में आपको अच्छे उसर मिलने से आपकी आर्थिक नाया समाप्त होगी आर्थिक स्तिती और मजबुत होने से आप कई जगह दन इन्वेस्ट करने में भी कामयब रहेंगे जिसके चलते पारेवारी क्रिष्टों में सुधार होगा जुन मह अखरी दिनों में आपको शत्तर करे ना पड़ेगा अन्यता धन हाने की बहिस अंभावना बन रहे हैं दोस्तो आप अपने कार्यक्शेत्र में वियुक्ती नहीं है जिसको कोई समस्या ना हो और यह भी जान लेजिए कोई कोई एसी समस्या भी नहीं है जिसका कोई समाधान न हो दोस्तो W मंजले चाहे कितनी भी उची क्यों ना हो उनके रास्ते पेरों के नीचे से ही जाते है इसलिए समस्या का ड़र कर मुकाबला करे वेसे भी भाग्य का साथ मिल रहा है सफल अवस्य होंगे जोन महिने में नोकरी में प्रमोशन मिलने की ये प्रबल योग बन रहे है और सेर मार्केट से भी लाब होने के संकेत है प्रतियोगी परिक्षा की तैयारी कर रहे जातकों के लिए जुन का महिना बहतरिन साबित होगा विध्यार्थों की महिनत रंगलाने वाली है साथ में धनोरा से किस आप में से कई जातों को विदेश जाने का मोका भी मिल सकता है उच्च सिक्सा हे तू या फिर धन प्राप्ती है तू किये गए प्रयाश सफल होंगे दोस्तों के साथ रिष्टे मदूर होंगे साथ में परीजनों का भी प्यार मिलेगा दोस्तो प्रेम जीवन में अपने साथी पर अपनी भावनाओं को थोपने का प्रयास करेंगे तो आपकी बात बिगड़ भी सकती है मतभेद होने की संभावना बन रही है विवाह के सम्मध में बात आगे बड़ेगी जो लोग अभी तक सिंगल है उनको सचा साथी प्रेमी की रुप में मिलने वाला है पुराने गिले सिक भी भुला कर गले मिलने का समय बागया है जुनका यह महिना स्वास्तिय जीवन की दरश्टी से भी बढ़िया रहने वाला है इसके अलावा काम करने की जगह में बदला होने की भी योग बन रहे है अच्छे उपर्श भी मिलेगे और धन प्राप्ति का मोका भी मिलेगा हम आपको सावधान भी कर रहे है दोस्तों इस मेहने विवाद करने वालों से दूर रहना बहतर होगा वियापार में बड़ा दिश्क लेने से बजना हो चाहिए यह था धनुरा सिफल जुन दोजाए